हमारे बारह महीना में तो
अच्छा जैसे आदमी।
नमस्कार साथियों, आज हम यहाँ क्षेत्र में टहल रहे थे तो एक हमारे यहाँ पर क्षेत्र ये गाँव पड़ता है जनपद शाहजहाँपुर में गाँव विकासखंड भावलखेड़ा और जनपद शाहजहाँपुर गाँव पड़ता है पिंग।
तेरहवा लौंड को महीना निकाल थे कि मानने का हाँ तब महीना निकाल हाँ। बारह महीना होता ही नहीं गाँव
यहाँ पर हमारा ये क्षेत्रीय है जो कार्य क्षेत्र यहाँ पे है गाँव हमारा और यहाँ पे भ्रमण कर रहे थे तो यहाँ पर हमें एक बाबा जी मिले हैं और इसी आश्रम पे यहाँ पे रहते हैं ये और यहाँ की साफ़ सफ़ाई करते हैं और यहाँ जो भगवान है उनकी है जो आराधना करते हैं, उनकी साफ़ सफ़ाई करते हैं, जो भी इनकी हो सकता है यहाँ पर पूजा पाठ करते हैं और <clears throat> बहुत अच्छा इनका स्वभाव लगा। ये हमारे बाबा जी बैठे हुए हैं, ये इसी गाँव के लोग हैं। आप यहाँ पर बीस साल से देखो ये सेवा कर रहे हैं, तो आपने तो यहाँ काफ़ी समय सेवा कर रखी है और ये
हाँ इधर दसम साल है हम्म। उधर की भाई फ़ोटो ले लो।
और ये यहाँ पे आश्रम बना रखा है। यहाँ पर पीछे देखो ये कुटी है, यहाँ पर एक बार यज्ञ हुई थी बता रहे हैं यहाँ पर।
हम्म।
और अभी ये एक चर्चा ये हो रही थी यहाँ पर कि आजकल के जो बच्चे हैं बिगड़ रहे हैं और उनका मतलब कैसे आचरण सही हो उसके बारे में सभी लोग यहाँ पर बैठ के बात कर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर एक घटना हो गई है। आज एक नया युवक बच्चा है जो ख़त्म हो गया है और अभी छः महीने पहले ये ख़त्म हो गया था इसी गाँव में। तो यही चर्चा यहाँ पे चल रही थी, तो हम भी यहाँ पर आए और बैठे तो हम भी इनकी बात सुनने लगे। तो इन लोगों से बातचीत हुई तो हमें भी बड़ा अच्छा लगा और इन लोगों को भी बहुत अच्छा लगा कि हम लोग आपस में बैठ कर के एक बात कर रहे थे कि आजकल लोगों का खान पान सही नहीं है, गलत आचरण है, उसकी वजह से है जो लगातार आदमी है जो अपना जीवन खो देता है, हम लोग उसे समझ नहीं पा रहे हैं। तो हम तो ज़्यादातर वीडियो डालते रहते हैं, बताते रहते हैं जीवन के बारे में कि हम लोगों को जीवन कैसे जीना चाहिए। देखो हमारा सनातन धर्म है जो बहुत ही अच्छा धर्म है, हम लोग उसे समझ नहीं पा रहे। आजकल की जो पीढ़ी है अपनी मनमानी कर रही है, इसी वजह से उनका खामियाजा भी भुगत भुगत रही है। हम लोग है जो ना तो टाइम से उठ रहे हैं, ना बड़ों का सम्मान कर रहे हैं, ना कोई हम आचरण कर रहे हैं, कोई काम सही कर ही नहीं रहे हैं। तो इसीलिए हम लोगों का क्या हो रहा है, बुज़ुर्गों का आशीर्वाद नहीं मिल पा रहा है, नई नई पीढ़ियाँ ख़त्म होती जा रही हैं, माताएँ बहनें विधवा होती जा रही हैं। तो ये हमारा मतलब बहुत ही गलत है, इसमें हम लोगों को सचेत होना चाहिए और इसमें समझना चाहिए, अपने सनातन धर्म को पहचानना चाहिए, उससे हम लोग जुड़ कर के रहते हैं। ये कोरोना काल इतना रहा है यहाँ पर, लेकिन कोरोना काल में जो भी पूजा पाठ कर रहे थे, जो धर्म से जुड़े हुए थे और जो सच्चे थे और भक्ति कर रहे थे, तो <clears throat> मांसाहारी नहीं थे, लेकिन वो लोग नहीं ख़त्म हुए हैं। जो लोगों का गलत आचरण था उन्हीं की इम्यूनिटी डाउन हो रही थी, वही लोग ज़्यादातर ख़त्म हुए हैं।
वही जाएँगे वही जाएँगे।
तो ये है जो बहुत ही बड़ी बात है और हम लोगों को उससे अपने धर्म को पहचानना चाहिए।
वही चक्कर में पड़े हैं ज़्यादा।
तो ये बाबा जी से हमें मिलकर के यहाँ गांव में बहुत अच्छा लगा। ये आश्रम है और ये हमारा कार्य क्षेत्र है, यहाँ पर हम सर्विस कर रहे हैं और यहीं पर हम आते हैं। यहाँ पर कभी कभार हमारा भी आना होता है यहाँ पर।
तो आप लोग देखिएगा और आप भी लोग अपने जीवन में कुछ अच्छा सुधार लाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.